Vintage backdrops, larger than life characters, action packed sequences and of course दमदार डायलॉग्स, ये सारी चीजें जिन फिल्म मेकर के signature style of film making है, आज वही legendary film maker Milan Luthria हमारे साथ हैं, जिनकी डायरेक्टोरियल डेब्यू फिल्म kachchedhaage को 25 साल पूरे हो रहे हैं। मिलन जी, इसके बारे में हम ढेर सारी बातें आपसे करेंगे, लेकिन सबसे पहले punjab kesari नवोदय टाइम्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
अच्छा, धन्यवाद। तो मैं एज अ फिल्म लवर आपको कहूँ for giving us amazing cinema.
It feels great. I mean, बहुत सारे लोगों की शुभकामनाएँ हैं और दुआएँ हैं। Uh, मैं तो ये uh, अभी भी अजीब सा लगता है जब लोग कहते हैं कि आइकॉनिक फिल्म मेकर या ऐसे जो वर्ड्स यूज करते हैं तो थोड़ी सी शर्म आती है कि हम तो बहुत कड़ी मेहनत करते हुए आए हैं। बस यही कोशिश की है कि दर्शकों को हमेशा कुछ नया दें, अ, और अ, जिसमें एंटरटेनमेंट भरा हुआ हो, अ, जिसमें हम कोशिश ये करते हैं कि कहानियाँ कुछ नई किस्म की हों, परफॉर्मेंसेस पे ध्यान ज़्यादा रखते हैं।
हम्म।
वो एक एक तरफ से बहुत दयालु भी है, क्योंकि वो कई बार आपकी अ, फिल्म में पाँच सात गलतियाँ तो माफ कर ही देता है आपको, अ, लेकिन फिर भी अगर पिक्चर अच्छी हो तो वो आपको बहुत अ, बहुत अ, सराहता है। लेकिन अ, मैं हमेशा ये कोशिश करता हूँ कि अ, जब मैं एक फिल्म, मैं फिल्म को एक दावत की तरह परोसने की कोशिश करता हूँ कि जिसमें अ, अच्छा खाना हो, अ, अ, खाना, अ, अच्छा खाना पीना हो, अच्छी अच्छी हो, हम्म, बढ़िया एयर कंडीशनिंग हो, अ, गुफ्तगू हो, बातचीत हो। तो कोशिश ये है कि अ, एक एक पूरी भरी हुई सी अ, चीज अगर हम ऑडियंस के सामने रखते हैं तो आई थिंक they feel के they get their money's worth, खास करके आजकल की ऑडियंस, क्योंकि हम भी लोगों के साथ बढ़ते जाते हैं, बदलते जाते हैं, कोशिश करते हैं कि उनको समझें, अ, क्योंकि अल्टीमेटली हमारा जो फर्ज है या हमारी जो जिम्मेदारी है वो प्रोड्यूसर और एक्टर के अ, से ज़्यादा दर्शक के, के लिए है।
राइट। जी।
वो वो हमारे नाम पे आके फिल्म देखते हैं, तो उनको कैसे खुश रखना और कैसे उनको बाँध के रखना दो ढाई घंटे कि वो बोर ना हो और बाहर आके उनको लगे कि मजा आया, बस यही चाहता है फिल्म मेकर।
जी।
अच्छा, जैसे आपने कहा कि आप हमेशा एक दावत परोसने की कोशिश करते हैं और इस बात में कोई दो राय नहीं, आपकी फिल्मों में जैसे होता है ना, हम किसी दावत में जाते हैं तो हमको सारे फ्लेवर्स चाहिए, हमें खट्टा भी चाहिए, हमें मीठा भी चाहिए, हमें थोड़ा तीखा भी चाहिए, तो वो सारे फ्लेवर्स एंटरटेनमेंट के हमको मिलन जी आपकी फिल्मों में देखने के लिए मिलते हैं। तो ये जो आपने डायरेक्टर डेब्यू दावत पेश करने की 25 साल पहले कच्चे धागे से की थी, तो आज जब हम उसके बारे में बात कर रहे हैं तो कितना नॉस्टैल्जिया फील कर रहे हैं? क्योंकि मैं एज अ अगर मूवी लवर बात करूं तो जैसे ही मुझे पता चला कच्चे धागे के लिए इंटरव्यू है तो वो गाने, वो सीन्स, वो सब कुछ ध्यान में आ गया। तो एज अ फिल्म मेकर जिनकी तो वो पहली, कहते हैं ना, इट्स द फर्स्ट बेबी, तो आपके लिए कैसा है टॉकिंग अबाउट इट?
नॉस्टैल्जिया इस फिल्म का जो है वो बहुत फ्रेश है मेरे लिए आज भी, क्योंकि अम, इसकी टाइमलेसनेस की बहुत सारी बातें होती हैं।
अच्छा।
और अम, आज या कल जब मेरी पीआर टीम ने कहा कि हम ये सब बातें करने वाले हैं, तो अम, मुझे ऐसा लग रहा है कि इसकी इस, इसकी शूटिंग पिछले महीने ख़त्म हुई है। ये इसकी यादें इतनी फ्रेश हैं क्योंकि हम सबने बहुत बहुत अ, हम्म, प्यार से फिल्म बनाई और बहुत बहुत मज़े लिए, बहुत मस्तियाँ की।
<laughs>
अ, वो सारी चीज़ें अभी तक फ्रेश हैं माइंड में। ऐसा नहीं लगता है कि इतना वक्त गुजर गया है। और अ, अ, शायद अ, उस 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 वक्त अ, ये अ, नहीं सोचा था कि ये फिल्म अ, इतनी अ, अ, अच्छी बनेगी या इतने इतने बड़े कैनवस पे बनेगी। बनते बनते बन गई। अ, मेरे प्रोड्यूसर्स कुमार तौरानी और रमेश तौरानी ने बहुत सपोर्ट किया हमको। अ, और अ, बस यही एक चीज़ थी माइंड में कि उस दौर में ऐसी फिल्म बनाई जाए जो पहले ना आई हो।
हम्म।
एक रोड फिल्म, एक दो भाइयों की कहानी जो हथकड़ी से बंधे हुए हैं, अ, जिसमें म्यूजिक भी हो। और एक चीज जो पहले आई थी और आना बंद हो गई थी, वो थी टू हीरो फिल्म, जो बचपन में हमने बहुत देखी थी, अमित जी की फिल्में, विनोद खन्ना के साथ, धर्म जी के साथ, सबके साथ।
हम्म। हाँ, करेक्ट।
तो वो एक एक फैसिनेशन था कि किसी तरह मैं एक टू हीरो फिल्म बनाऊं। तो आई एम ग्लैड कि दोनों हीरो मान गए, और हालांकि सैफ ने थोड़ा वक्त लगाया, लेकिन अ, मान गए। और मानने के बाद अ, अ, हमको एक और और सजावट ढूंढ रहे थे हम, तो हमको आ, मेरी दोस्ती थी मनीषा के साथ, मैंने एज एन असिस्टेंट उसके साथ काम किया था, तो she obliged us by doing the film. She was a very big star at the time. And Namrata was also doing very big films like Pukar and जब प्यार किसी से होता है। तो फिर एक वो चार स्टार्स आ गए हमारी फिल्म में, और फिर उसके बाद दो दो बड़े स्टार और जुड़ गए, नुसरत फ़तेह अली खान साहब और आनंद बख्शी साहब।
आनंद बख्शी जी।
तो एक ऐसा था कि मैं एक सपने में जी रहा हूँ कि मुझे जो एक लगा था कि एक छोटी फिल्म मिलेगी, पहली फिल्म मैं कोशिश करके उसको अच्छी बनाऊंगा, वो और बड़ी बनती गई और बड़ी बनती गई। फिर उसमें एक्शन में टीनू वर्मा साहब आ गए, बहुत बड़े कैमरामैन मिल गए गोपाल रेड्डी साहब, सरोज खान के साथ काम करने का मौका मिला। अ, तो ये सारी चीज़ें, Bijon Das Gupta was the art director. Music को जिस तरह हमने शूट किया, जिस तरह लोग म्यूजिक कंपनी ने अपना टिप्स ने जो जिस तरह उसको प्रमोट किया, और जिस जिस तरह से इसका जो एक दो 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 तरफी इसकी कामयाबी रही मुझे लगता है, क्योंकि ये मास ऑडियंसेस में बहुत बहुत पॉपुलर रही फिल्म।
जी।
और एक मेरे ख्याल से कुछ दिनों के बाद जब इसके रिव्यूज आए, बहुत अच्छे रिव्यूज आए, तो फिर जो हम क्लास ऑडियंसेस या अर्बन ऑडियंसेस कहते हैं वो भी इसको पसंद करने लगे।
हम्म।
मेरी फैमिली भी कहती है कि ये आज तक मेरी सबसे बेहतरीन फिल्म है। So it's it's just it's just happy, I am feeling very happy that the memory is so fresh. ऐसा लगता कल सुबह उठ के मैं दोनों को उठा के बोलूंगा चलो भाई गाड़ी में बैठो,
करेक्ट। शूट पे जाना है।
क्योंकि तीनों साथ में ही जाते थे, साथ में ही आते थे।
जी।
सुबह का नाश्ता, दोपहर का लंच, रात का खाना सब साथ में। तो very very happy memories.
Correct. But जिस तरह से आपने कहा कि ये चारों एक्टर्स ने चार चांद लगाए you know आपकी फिल्म में काम करके, लेकिन I am sure कि इस तरह की अब एक लार्ज स्केल फिल्म जब ये बन रही थी, इतने बड़े बड़े नाम इसके साथ जुड़ रहे थे, तो it must have come with its share of challenges. जैसे कि if I am not wrong आपका जो ट्रेन सीक्वेंस था उसमें शायद अजय देवगन को चोट भी लगी थी और बहुत टाइम उस सीक्वेंस को शूट करने में लगा था।
नहीं, वो देखिए, वो वो सीक्वेंस पहले से ही हमारे जहन में बहुत क्लियर था।
जी।
और मुझे जो मेरे प्रोड्यूसर ने मैंडेट दी थी वो ये थी कि अ, मेरा पैसा अ, मुझे लॉस नहीं नहीं चाहिए, लेकिन मुझे प्रॉफिट भी नहीं चाहिए, मुझे एक बड़ी फिल्म बना के देना।
अच्छा।
तो ये सीक्वेंस जब हमने कंसीव किया और इसको फिर हम पेपर पे लाए और एग्जीक्यूट करने गए, तो हमने रियलाइज़ किया कि बहुत महंगा सीक्वेंस होगा।
उस टाइम पे इस सीक्वेंस पे एक करोड़ रुपए खर्चा हुआ था। और ग्यारह दिन हमने ट्रेन हायर की थी। और क्योंकि उस टाइम हार्नेस और केबल्स, सेफ्टी वेस्ट्स वगैरह नहीं थे, तो रियल सारा कुछ रियल था।
जी।
अजय को हमको डालना पड़ा ट्रेन के नीचे, सैफ को ऊपर पैर फंसा के वो खींच रहा है वहां से। तो एक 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 मोमेंट पे अजय का जो सिर है वो पत्थर पे लग गया नीचे, रेल के नीचे जो पत्थर होते हैं। और उसने कहा कि रोको रोको, उसने वार्निंग दी हमको, रोको रोको। तो हम हमने कन्वे की वार्निंग इंजन ड्राइवर को, रोको रोको। तो इंजन की साउंड की वजह से उसने उसको सुनने में आया गो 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 गो।
Oh
तो उसने स्पीड बढ़ा दी, जिसकी वजह से उसके अजय के सारे पीछे से जो पीठ पीठ के जो कपड़े थे वो सब फट गए और उनको काफ़ी चोट आई पीठ पे।
my God.
But he was fine. He came out, we cleaned his back and he went back and gave the shot again. एक एक शॉट था जिसमें एक um, एक जीप एक्सप्लोड होती है, हवा में उड़ती है, वो है फिल्म में वो शॉट। और अजय समरसॉल्ट लेके वहीं वहाँ वहाँ जाके वहाँ से निकलता है जीप के नीचे से।
जी।
तो जब अजय समरसॉल्ट ले रहा था तो उसकी आंख में मिट्टी चली गई, रेत चली गई, और उसको मार्क तक पहुंचना था जीप से थोड़ा दूर, जहां जीप वापस आके गिरने वाली थी। तो वो मार्क तक नहीं पहुंचा और जीप करीब 40-45 फीट ऊपर गई थी। और एक्शन मास्टर या एक्शन डायरेक्टर टीनू वर्मा और मैं दोनों कैमरा के पास खड़े थे और हमने देखा कि जीप डायरेक्टली अजय के ऊपर आ रही है।
Oh.
तो एक हमारा एक इनबिल्ट इंस्टिंक्ट होता है टेक्नीशियंस का कि हम फ्रेम में नहीं जाते,
Hmm.
हम सीख चुके हैं कि ये हमारा, हमको फ्रेम से बाहर रहना है वरना शॉट खराब हो जाएगा। लेकिन हम दोनों ने इंस्टिंक्टिवली वो एक साथ में छलांग मारी, क्योंकि हमने रियलाइज किया कि उसकी आंखें बंद हो चुकी थी, वो आंख आंख में रेत चली गई थी, और उसके ऊपर हम लपके और उसको उठा के हमने साइड में लिया और जीप बिल्कुल वहीं आके गिरी जहां वो था, एग्जैक्टली उसी पॉइंट पे। So it was like a near death experience.
Right, right.
And but we were all hungry, you know, just as we are today, wanting to push the envelope hard. Uh, Ajay के तो ऑब्वियसली रोम रोम में एक्शन है, उसकी टाइमिंग बहुत बेहतरीन है। uh, सैफ की अभी अगर बात करें तो uh, uh, कहीं पे वो उसने कोई चैलेंज uh, छोड़ा नहीं, चाहे वो दौड़ना हो, चाहे वो घोड़े पे बैठना हो, चाहे वो गन फायरिंग करनी हो। ट्रेन पे भी बहुत ग्यारह दिन धूप में हम थे और ट्रेन अपने आप भी बहुत गर्म हो जाती है। और जब आप कंटिन्यूअसली, अगर आप बोगी के अंदर हो तो अलग है, लेकिन ट्रेन का जो बाहरी हिस्सा है, जो पतरा है उसका, जो स्टील है, आयरन एंड स्टील, वो बहुत हॉट टू द टच हो जाता है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
गलती से भी अगर आपकी उंगली आप रख दो तो उंगली जल जाती है। तो गीले गीले तौलिए रख के उसको हम ठंडा करते थे, फिर शॉट लेते थे। और ट्रेन के साथ क्या होता है कि जैसे गाड़ी हो या घोड़ा गाड़ी हो या बैलगाड़ी हो, तो थोड़ी आगे चले जाए तो आप फिर वापस रीटेक के लिए पीछे बुला लेते हो।
जी।
ये तो रेलगाड़ी है, ये जब जाएगी उसको वापस बुलाने के लिए पौना घंटा लगता है। फिर बीच बीच में अम, दूसरी गाड़ी आती थी क्योंकि सिंगल ट्रैक था, तो आपको जाना पड़ता है यार्ड में। यार्ड में आपको ढाई घंटा रुकना पड़ता है।
हम्म।
फिर वहां से जब आपको वहां से अ, वो गाड़ी निकल जाती है, फिर आप वापस मार्क पे आ सकते हो। प्लस इतने सारे फैंस थे दोनों एक्टरों के कि जब हम उदयपुर स्टेशन से निकलते थे सुबह तो पचास साठ सौ डेढ़ सौ मोटरसाइकिलें साथ साथ में हमारे साथ, कोई पटरी पे, कोई रोड पे, कोई टकरा रहा है, कोई गिर रहा है, सौ डेढ़ सौ लोग ट्रेन के ऊपर चढ़ जाते थे। तो फिर भी समहाउ we managed. और अम, बस यही था कि अच्छा काम करना है।
बिल्कुल, और वो अच्छा काम दिखा भी कि 25 साल बाद हम वापस से उसकी बात कर रहे हैं as if it just happened yesterday.
ji.
अरे ना, ये मैं सवाल आपसे इसलिए पूछ रही थी क्योंकि आज के जमाने में फिल्म रिलीज होती है, कोई भी एंटरटेनमेंट पीस रिलीज होता है, तो उसके पहले ही सारी चीजें सोशल मीडिया में फैंस पढ़ लेते हैं, लेकिन तब के दौर में ये सारी चीजें हमें नहीं पता थी। सो ये इंसिडेंट्स <clears throat> आपने बताया तो एक बार फिर से हमारे लिए भी एक नई you know learning ये हो गई है। बट अब जो है आप ओटीटी स्पेस में भी एंटर कर चुके हैं एंड वी आर एक्सपेक्टिंग कि हमें द Milan Luthria मैजिक अब हर स्पेस में देखने को मिलेगा। एज लिरिसिस्ट भी आप उतर चुके हैं, तो क्या मैं ये मान के चलूं कि कैमरे से कलम तक का सफर ये आगे भी जारी रहेगा?
अ, अ, बहुत मजा आया गाना जब मैंने लिखा। अ, उसके पीछे भी एक कहानी है कि ब- रात को हम बैठे थे, हमने ट्यून फाइनल किया और वर्ड्स कुछ जम नहीं रहे थे, लिरिसिस्ट कोई इन्वॉल्व नहीं था, बट हम सोच रहे थे कि इसको हम कैसे आगे ले जाएं। एक दो दिन निकल गए, मैं शूट कर रहा था तो रात को थक के शूटिंग से आए हम लोग और खाना खा के सो गए।
जी।
और अ, गाने के बारे में सोच रहा था मैं, तो सुबह मैंने जब उठा तो फ़ोन पे अलार्म बजा, साढ़े छः बजे मैं उठा, मैंने फ़ोन खोला और मैं अपने नोट्स चेक करता हूँ हमेशा कि क्या करना है, उसके जो एक you know to do list जो होता है आपका, तो टू do list जब मैंने चेक किया तो उसमें गाने के लिरिक्स ऑलरेडी लिखे हुए थे।
राइट राइट। ओ।
तो इसका मतलब है कि कहीं मैं नींद में उठा था और कहीं मेरे वो मेरे mind back of the mind में वो एक एक टेंशन थी या वो एक एक बेचैनी थी, सबकॉन्शियस माइंड में मैंने गाना लिख दिया था।
करेक्ट, सबकॉन्शियस माइंड में चल रहा था।
तो मुझे तो अच्छा लगा, बट मैंने कहा शायद ही मैंने मैं, मैंने ही सपना देखा और मैं ही इसके मजे ले रहा हूँ। तो मैंने आठ दस लोगों को भेजा, मैंने कहा भैया ये नींद में लिखा है मैंने, क्या लगता है आपको?
<laughs>
तो उन्होंने कहा नहीं सर बहुत अच्छा है, इसी को रिकॉर्ड करते हैं।
हम्म।
तो अगर अगर उतनी काबिलियत हो होगी कि और एक गाना लिख सकूं तो ज़रूर कोशिश करूंगा, लेकिन अ, अगर डेफिनेटली उस मेरे से बहुत सारे बेटर लिरिसिस्ट हैं अ, जिनके साथ अभी भी काम करना बाकी है, तो मेरे ख्याल से 99% तो उनका काम उन पे ही छोड़ दूंगा मैं।
<laughs> बट अगर सबकॉन्शियस माइंड में ये हाल है, कॉन्शियस माइंड से जो आप काम करते हैं उसकी मिसाल तो दुनिया के सामने है ही मिलन जी।
जी।
तो ढेर सारा काम आप करते रहिए, wishing you good health, good success, ताकि और आपके थ्रू हम लोग एंटरटेन होते रहें। And thank you so much for your time for this interview.
Thank you very much, thank you, lovely talk.
Thank you.